हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। फिर से आपका स्वागत है हमारे चैनल पे Science with vedant। आज हम बात करेंगे सांपों के बारे में। तो अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इसको सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो सर्प जो होते हैं, पूरे संसार में सर्प जो है उनकी तीन हज़ार जातियाँ पाई जाती हैं और हमारे देश में लगभग तीन सौ पचास जातियाँ मिलती हैं। अगर पूरे वर्ल्ड में हम देखें तो सांपों की तीन हज़ार जातियाँ मिलती हैं और हमारे जो देश में तीन सौ पचास जातियाँ पाई जाती हैं। ये जो सांप होते हैं वो गर्म देशों में अधिक पाए जाते हैं। गर्म देशों का तात्पर्य ये है कि जहाँ का मौसम जो होता है वो ज़्यादातर गर्म बना रहता है। और लगभग इनमें से जो तीन हज़ार जातियाँ पाई जाती हैं, इनमें से लगभग तीन सौ जातियों के जो सांप होते हैं वो बहुत ही ज़्यादा विषैले होते हैं। अगर हम भारत की बात करें तो भारत में जो तीन सौ पचास जातियाँ पाई जाती हैं उनमें से उनहत्तर जातियाँ विषैली होती हैं। उनहत्तर जातियों में से उनतीस समुद्री सांप होते हैं और चालीस ज़मीन पर रहने वाले सांप होते हैं। जो उनतीस समुद्री सांप होते हैं वो बहुत ही ज़्यादा विषैले होते हैं। वो स्थलीय सांपों की तुलना में भी ज़्यादा विषैले होते हैं। अर्थात समुद्री सांप ज़्यादा विषैला होता है, स्थलीय सांप थोड़ा कम विषैला होता है। अब हम बात करेंगे कि इनका विष जो होता है वो कैसे बनता है और कहाँ पर स्थित होता है। देखिए, सांपों के अंदर विष दंत पाए जाते हैं, ऐसे दांत जिनके जरिए से विष को ये अपने मनुष्य के शरीर के अंदर या किसी अन्य जीव के शरीर के अंदर गड़ाते हैं। इनके अंदर जो विषदंत की संख्या होती है वह एक से तीन जोड़ी तक पाई जाती है। या तो एक जोड़ी होंगे, या तो तीन जोड़ी होंगे, या दो जोड़ी होंगे। लेकिन जो ज़्यादातर सांप होते हैं उनमें संख्या जो इनकी होती है वो एक जोड़ी ही पाई जाती है। इनके जो दांत होते हैं वो एकदम सिरंज के जैसे, सिरंज में जो निडल होती है उसके जैसे पाए जाते हैं। मतलब बीच में से खोखली होती है जिसके जरिए से जो विष होता है वो सीधे किसी के भी शरीर में एंट्री कर सकता है। जब ये अपने दांत को गड़ाते हैं तो जो विष होता है वो उसके जरिए से जो है उसके अंदर, शरीर के अंदर एंट्री कर जाता है। अब हम बात करेंगे कि इनका जो विष होता है जब मनुष्य के शरीर में पहुंच जाता है तो वो कैसे असर करता है। देखिए, इनका जो विष होता है वो सुनहरा सा स्वादहीन एवं गंधहीन एक पदार्थ होता है, जिसमें किसी भी प्रकार का न तो स्वाद पाया जाता है न तो किसी प्रकार की गंध पाई जाती है। और इसमें अब हम देखेंगे कि जो सांपों का विष होता है उसके अंदर कौन-कौन से पार्टिकल्स पाए जाते हैं जिनका शरीर के ऊपर क्या इफेक्ट होता है। तो सबसे पहला जो पदार्थ पाया जाता है ये एक प्रकार का प्रोटीन्स होता है। चूँकि जो सांप का विष होता है उसके अंदर प्रोटीन्स पाए जाते हैं, एंजाइम्स पाए जाते हैं और भी कुछ पदार्थ पाए जाते हैं। तो मोस्टली जो जहर का कार्य करते हैं, जो शरीर के लिए घातक होते हैं, वो प्रोटीन्स ही होते हैं। अब हम ये देखेंगे कि कितने टाइप के प्रोटीन्स होते हैं और उनका क्या वर्क होता है। सांपों के जहर में मोस्टली जो है Protiyolysins एक प्रोटीन पाया जाता है जो मुख्यतः वाइपर सर्पों के विष में होता है। जो वाइपर सांप होता है इसके विष में Protiyolysins नाम का जो है एक विष पाया जाता है। ये क्या करता है, जहाँ पे ये सांप काटता है वहाँ पे ये दर्द करवा देता है। मतलब इसकी वजह से जहाँ पे सांप काटेगा उस जगह पे दर्द होने लगती है और उस जगह पे सूजन उत्पन्न हो जाती है। अच्छा, और बाकी जो है जहाँ पर ये काटता है उस जगह की जो भी सेल्स होती हैं, जो भी टिश्यू यानी कि जो भी ऊतक होते हैं, उनको भी ये ख़त्म करने का कार्य करता है। तो जो मोस्टली Protiyolysins होता है वो एक तरीके से जो है स्थानीय पीड़ा यानी कि जहाँ पे इसने काटा है वहाँ की जगह पे दर्द को उत्पन्न करेगा, वहाँ पे सूजन को उत्पन्न कर देगा और जो वहाँ की जो कोशिकाएं होंगी या वहाँ के जो ऊतक होंगे उनको एकदम से ख़त्म कर देगा। दूसरा जो पदार्थ इसके अंदर पाया जाता है वो होता है Cardiotoxins, यानी कि कार्डियो को Cardiotoxins जो होता है वो हृदय के लिए खतरनाक होता है। ये क्या होता है, जो मुख्यतः नागों एवं वाइपरों के विष में पाया जाता है या ज़्यादातर नाग और वाइपर के विष में पाया जाता है। इसका जो असर होता है वो ब्लड प्रेशर पे पड़ता है, ब्लड प्रेशर को घटाता है ये। मोस्टली इसका जो असर है वो हार्ट पे है, तो ब्लड प्रेशर को घटा देता है। धीरे धीरे घटाते घटाते क्या करता है, जो हृदय की धड़कनें होती हैं उनको बंद कर देता है, यानी कि हृदय स्पंदन को रोकने का कार्य करता है। सबसे पहले बीपी को लो करेगा और उसके बाद में हृदय स्पंदन यानी कि हार्ट बीटिंग को एकदम से रोक देगा। तो ये भी एक बहुत खतरनाक टॉक्सिन होता है जिसकी वजह से लोगों की मृत्यु भी हो जाती है। दूसरा होता है, फिर तीसरा जो टॉक्सिन होता है वो होता है Hemotoxin. ये मोस्टली वाइपर जो सांप होता है उसके विष में पाया जाता है। ये क्या करता है, जो रुधिर की कोशिकाएं होती हैं, मतलब जो ब्लड सेल्स होती हैं, उनकी जो दीवार होती है उसको नष्ट कर देती है। जब ब्लड सेल्स की दीवार को नष्ट कर देती है तो क्या होता है कि वहाँ पे जो ब्लड होता है वो एक तरीके से नष्ट होने लगता है, ब्लड फैलने लगता है, नष्ट होने लगता है। अर्थात जो Hemotoxins है इसका जो असर होता है वो ज़्यादातर लाल रुधिर कणिकाओं के ऊपर होता है, तो जिसके जरिए से लाल रुधिर कणिकाएं क्या होती हैं वो नष्ट होने लगती हैं। इसका असर यानी कि ब्लड के ऊपर पड़ता है। फिर अगला पाया जाता है इसके अंदर Nurocytolysyns. जो Nurocytolysyns होता है या मुख्यतः किसमें पाया जाएगा, या नागों में, और जो करैत सांप होता है नाग में पाया जाता है और करैत सांप के विष में पाया जाता है। इसका असर क्या होता है, यह मनुष्य के तंत्रिका ऊतकों के ऊपर अटैक करता है। जो हमारा नर्वस सिस्टम होता है, जिसके जरिए से हमें सूचनाएं प्राप्त होती हैं, जिसके जरिए से हम चीज़ों को महसूस कर पाते हैं, जिसके जरिए से हम चीज़ों को समझ पाते हैं, तो उसी सिस्टम के ऊपर यह अटैक कर देता है। डायरेक्ट इसका जो अटैक होता है वो हमारे नर्वस सिस्टम पे होता है। तो नर्वस सिस्टम पे अटैक होने के कारण क्या होता है कि जो जीव होता है उसको बहुत ही प्रॉब्लम्स हो जाती है। Nurocytolysyns जो होता है यह तंत्रिका ऊतकों को ही नष्ट कर देता है, और तंत्रिका ऊतकों को नष्ट करने के कारण क्या होता है, इसी वजह से मनुष्य को पैरालिसिस पड़ जाता है, यानी कि लकवा का अटैक पड़ेगा, पैरालिसिस का अटैक पड़ेगा, जिसके जरिए से भी मनुष्य की अक्सर करके मृत्यु हो जाती है।
और इसमें एक टॉक्सिन पाया जाता है Antibacterisaidoms. Antibacterisaidoms क्या होता है? ये लगभग जो है सभी विषैले सर्पों के विष में पाया जाता है। जितने भी सांप जो है विषैले वाले हैं उनके सब के विष में पाया जाता है। ये क्या करता है? ये हमारी जो जो वाइट ब्लड सेल्स होती हैं, जो वाइट ब्लड सेल्स होती हैं, उनके अंदर एक क्वालिटी पाई जाती है कि वो जो है पूरे शरीर में घूम घूम के जो भी रोगाणु, बैक्टीरिया या इत्यादि जो भी मिलता रहता है उसको ख़त्म करती रहती है। ठीक है, तो Antibacterisaidoms क्या करता है, उनकी जो ये प्रक्रिया होती है ख़त्म करने की जीवाणु और विषाणु इत्यादि को, उसको ख़त्म कर देता है। यानी कि एक तरीके से हमारी इम्यूनिटी सिस्टम के ऊपर अटैक करता है। Antibacterisaidoms हमारी इम्यूनिटी सिस्टम के ऊपर अटैक करता है। ये करता क्या है कि डब्ल्यूबीसी की जो फैगोसाइटोसिस प्रक्रिया होती है, फैगोसाइटोसिस प्रक्रिया में मतलब क्या करती है, फैगोसाइटोसिस प्रक्रिया में डब्ल्यूबीसी हमारे शरीर की रक्षा करती है। किससे? रोगाणुओं से, जीवाणुओं से, विषाणुओं से। तो इसको का, क्या करती रहती है, वो ख़त्म करती रहती है। अर्थात ये जब वो ख़त्म करती रहती है तो इससे हमारा शरीर सुरक्षित बना रहता है। लेकिन Antibacterisaidoms जो सांप के विष में पाया जाता है, अगर ये शरीर के अंदर पहुंच जाता है तो ये श्वेत रुधिर कणिकाओं की यानी कि डब्ल्यू जो बीसी होती हैं उनकी इस प्रक्रिया को, फैगोसाइटोसिस प्रक्रिया को एकदम प्रभावित कर देता है। वो फिर जीवाणुओं को और विषाणुओं को, इनको सबको ख़त्म नहीं कर पाती। अर्थात जो हमारा इम्यूनिटी सिस्टम होता है वो एक तरीके से डैमेज हो जाता है। इसलिए जो सांप का विष होता है इसमें इतने प्रकार के जो है टॉक्सिन्स पाए जाते हैं जो मनुष्य के शरीर के ऊपर अटैक करते हैं। अगर समय रहते उसका इलाज नहीं कराया जाता है तो उसका तो उसकी मृत्यु हो जाती है। और जो सर्प विष होता है, जो सांप का विष होता है, ये जब ब्लड के जरिए ही पहुंचेगा तभी ये घातक होता है। अगर मनुष्य सर्प के विष को अपने पे, पेट में मतलब मुंह के जरिए से अगर वो लेता है और बाय चांस उसके किसी भी डाइजेस्टिव सिस्टम में किसी भी प्रकार का घाव नहीं है या अल्सर नहीं है या किसी प्रकार का कोई दिक्कत नहीं है, तो अगर वो उस विष को पी लेता है तो उसकी मृत्यु नहीं होती है, क्योंकि ये एक प्रकार का प्रोटीन्स होता है। जो भी सांप के विष के अंदर जो भी पार्टिकल्स होते हैं वो प्रोटीन्स होते हैं और हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम के अंदर ये क्षमता पाई जाती है कि वो उन प्रोटीन्स को पचा सकता है। लेकिन शर्त ये होती है कि उसका ब्लड से कहीं पे भी टच ना हो। बाय चांस अगर मुंह में छाले हैं या मुंह में घाव हैं तो ब्लड का अगर टच हो गया विष के माध्यम से तो वहाँ पे व्यक्ति की मृत्यु भी हो सकती है। अगर मान लीजिए मुंह में नहीं कहीं पे घाव हैं या कहीं पे इंटेस्टाइन में या आंत में या आमाशय में कहीं पर भी अगर किसी भी प्रकार के घाव हैं या दाने हैं या इत्यादि कोई भी चीज़ है जिसके जरिए से अगर ब्लड का विष के जरिए से टच हो जाता है तो व्यक्ति की मृत्यु होती है। अर्थात व्यक्ति का अगर ब्लड उससे टच नहीं करेगा तो विष के जरिए से मृत्यु नहीं होगी। यह वीडियो यहीं पर समाप्त होता है। अगर आपको पसंद आया है तो उसको लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और कमेंट करके हमको बताइएगा ज़रूर कि कैसा लगा है। अगर आप चैनल पर नए हैं तो एक बार फिर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। धन्यवाद।